तो हे गाइज वेलकम बैक टो अनफर वीडियो तो गाइज आज हम बात करने वाले हैं रियल मी C67 के बारे में जो कि रियल मी की जरफ से न्यू स्माटफोन लांच हुआ है इस स्माटफोन को पक्सानी मार्कीट के अंदर फिप्टी थादान के अंदर लांच किया गया है आज है स्माटफिन की दिजाइन की बात कीज़याइए तो स्माटफोन का डिजाइन काफी ज़्यादा खूपसूरत है काफी है प्यारा यहाँ पर आपको और बिल्ड है जो डिजाइन है वह काफी ज्यादा प्यारा है इस स्मार्टफून के अगर हम यहां पर दिस्प्ले की बात करें तो फ्रंट के ऊपर आपको 6.72 इंचेज की एक IPS LCD पैनल मिलती है 90Hz की रिफ्रेश रेट के साथ 800 इंट की ब्राइडनस और 1080p के साथ मिल जाती है फ्रंट पांच और आपको मिल जाता है तो यहां पर इस प्राइज के अंदर रियल्मी को फार्शोर 120 यह का IPS LCD पैनल प्रोवाइड करना चाहिए था प्रोवाइड करते हैं यहां पर 120 हर्श का IPS LCD पैनल प्रोवाइड करते ही है तो रियल्मी ने यहां पर तॉरस डाउंक्रेट किया डिस्प्ले को वैसे डिस्प्ले काफी अच्छा है आपको काफी अची मिल जाती है इस स्माटफून के अगरहां पर प्रफॉर्मस पार्ट क आपको मिल जाती है आपके टास्क को हैंडल कर लेगा लेकिन आप इसके उपर किसी भी तरीकी की गेमिंग नहीं कर सकते है क्योंकि गेमिंग के अंदर स्माटफून इतना अच्छा परफॉर्म नहीं करेगा जो स्नैप्राइगन 685 वो नॉर्मल जूजिच के लिए एक अच दूसरे ब्रेंड के स्माटफून न्यू बॉक्स पैक आपको मिलते हैं यहां पर आपको रिजल्ट मिलने वाला है और इतना अच्छे यहां पर आपको डीसेंट कैमरे का मिल जाएगा आप यहां पर टैनीटीप थर्टी अपर वीडियो क्लिपी मिल जाएग और वीडियो इस स्माटफून के बैटरी डिपार्टमेंट यहां पर आपको बैटरी मिल जाती है तर्टी वाट की फार चार्जिंग के साथ साथ मिल जाता है इस स्माटफून के आपको 3.5 जैक स्ट्रीयो स्पीकर का सेट अप और 3D काट सलॉट आप वह भी आपको मिल जाती है तो यहा किसी और बैंड की तरव जाते हैं तो आपको आपको अचछी ऑपषन हमेल सकते हैं जैसे कि Decoded and roll 3 pro है यहाप इनफिरिंस स्माटफून के स्माटफून है तो यहां पर मेरा आपको यह opinion है कि आप आपकी स्मार्टफोन के पर भी reviews देश सकते हैं तो अगर आपको और अच्य option मिल सकते हैं लेकिन अगर अपने real meko की स्मार्टफोन लेना है तो आप इसको ज़्रूर चेक आउट कर सकते हैं मजीत ऐसी वीडियो के लिए मारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो अलाहाफिस